नमस्कार दोस्तों, कैसे आप सब? सो फाइनली एजुकेशन डिपार्टमेंट से जुड़ी एक और नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। दोस्तों देखिए, यहाँ पे बहुत सारे टाइम से बच्चे इंतजार कर रहे थे किस तरीके से परीक्षा रद्द होगी, कब होगी, ऑनलाइन होगी, ऑफलाइन होगी, काफ़ी सारे कन्फ्यूजन सामने थे। तो ऐसे में एक नया आंदोलन शुरू हो गया है जो कि बच्चों के हित में ही है लगभग, यानी ऑफलाइन परीक्षा रद्द की मांग, यानी कि जो परीक्षाएँ सन 2022 में होना है, 2022 के फाइनल्स के जो एग्ज़ाम्स हैं स्कूल्स के, कॉलेजेस के, उनको बंद करने को लेके ये है शुरुआत की गई है। इस बीच सामने निकल के आया है एनएसयूआई का संघ, यानी एनएसयूआई इस नाम को बहुत सारे लोग नहीं जानते, बट जिन लोग एजुकेशन डिपार्टमेंट से जुड़ी अपडेट्स की तरफ जिन लोगों का ध्यान रहता है, जो चैनल से अपडेटेड हैं, उनको पता होगा एनएसयूआई कौन सा संघ है। पिछली साल का अगर आपको पता हो तो परीक्षाएँ जो लगभग रद्द हुई थी उसमें 70% सपोर्ट एनएसयूआई का था, यानी जितने भी एनएसयूआई के संघ के जो छात्र छात्राएँ हैं या जो सदस्य हैं, उन्होंने ही आंदोलन जितने भी किए थे किए थे और पिछली साल जो है परीक्षाएँ जो रद्द हुई इन्हीं की बदौलत हुई थी। तो इस बार भी इन्होंने जो है ऐसी तरीके से स्टार्ट कर दिया। चलिए पूरी अपडेट पढ़ते हैं। उससे पहले जो लोग हैं भाई इंटरेस्टेड आपकी, आपके स्कूल्स, आपके डिपार्टमेंट से जुड़ी ज़रूरी बातें जानने के लिए सब्सक्राइब कर सकते हैं success of study YouTube channel को और दबा दीजिए बेल आइकन को रेगुलरली अपडेट्स के लिए और study मटेरियल के लिए। चलिए दोस्तों करते हैं वीडियो को स्टार्ट। भारतीय राष्ट्रीय chhatra Sangh के एनएसयूआई की जिला इकाई में गुरुवार को अवधेश प्रताप सिंह विश्वविद्यालय ने प्रदर्शन किया ऑफलाइन परीक्षा रद्द करने के लिए। ऑफलाइन परीक्षा यानी 2022 में होने वाले स्कूल कॉलेजेस के एग्जाम्स को लेकर यह आंदोलन शुरू हुआ है एंड ऑनलाइन परीक्षा रद्द करने की मांग को लेकर संगठन पदाधिकारियों ने विश्वविद्यालय प्रवेश के मुख्य द्वार को बंद कर दिया। विश्वविद्यालय जो है उसके प्रवेश द्वार को बंद कर दिया गया और घंटे भर तक वहीं धरने पर बैठे रहे। इस दौरान संगठन में प्रदेश के उच्च शिक्षा मंत्री का पुतला भी फूका गया, यानी उच्च शिक्षा मंत्री के पुतले को जलाया गया। कहा गया जिस तरीके से चुनावों को रद्द किया गया है, परीक्षाओं को क्यों नहीं रद्द किया जा रहा। इस ऐसे हालातों में जब कोरोना का वेरिएंट धीरे धीरे बढ़ता जा रहा है, इनके द्वारा मांग भी की गई है कि क्या आप लोग जब ही आगे बढ़ेंगे, क्या फैसले को तभी आगे बढ़ाया जाएगा जब बहुत सारे बच्चों की जान खतरे में चली जाएगी। इस दौरान संगठन में प्रदेश के मुख्य शिक्षा मंत्री को सीधा टारगेट किया गया और तत्पश्चात राज्यपाल को के नाम विश्वविद्यालय जो है कुल सचिव को ज्ञापन भी सौंपा गया है। ज्ञापन में देखिए इन लोगों ने क्या क्या कहा है। भाई ज्ञापन में कहा गया है कि रीवा जिले में लगातार कोरोना महामारी के प्रकोप बढ़ रहा है। संगठन द्वारा लगातार यह मांग की जा रही है कि छात्र छात्राओं की परीक्षाएं ओपन बुक या ऑनलाइन कराई जाएं। सीधी बात, जिस तरीके से पिछले साल ऑनलाइन एग्जाम नहीं, या तो परीक्षा ना ही हो, और अगर परीक्षा आप करा रहे हैं तो ऑनलाइन या फिर ओपन बुक तरीके से किया जाए, जिस तरीके से आपके रिवीजन टेस्ट लिए गए थे। यहाँ पे शासन प्रशासन छात्रों में स्वास्थ्य के साथ खिलवाड़ करने का जो है फैसला ना लिया जाए। विगत दिनों में विश्वविद्यालय में यह काफ़ी सारे अधिक कर्मचारी भी कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं। ऐसी परिस्थिति में बच्चों के एग्ज़ाम होना काफ़ी ज़्यादा हानिकारक हो सकता है। इस तरह की बातें सामने रखते हुए जो है सीधी मांग की गई है कि या तो परीक्षा ना करवाई जाए, अगर करवाई जा रही है ओपन बुक से करवाई जाए या फिर इस तरीके से। दोस्तों इस बीच ये फैसला काफ़ी हद तक सही रहेगा क्योंकि हर साल जैसे कि देखा गया है आखिर में एक ही फैसला लेना पड़ता है गवर्नमेंट को कि जो है परीक्षाओं को रद्द करना पड़े। तो ऐसे में सभी बच्चों के क्या रहेगी राय, सभी लोगों को कमेंट बॉक्स में कमेंट सेक्शन में करना है। एंड आप लोगों की जो है परीक्षाएँ इस बार होना है नहीं होना है उससे जुड़ी आपको जितनी भी रेगुलरली बोर्ड से जुड़ी ऑफिशियल लेटर्स और अपडेट्स आती हैं वो आपको रेगुलर इस चैनल पे मिलती हैं। तो चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है। एंड डिस्क्रिप्शन में लिंक है आपके Telegram ग्रुप की, उसको भी आपको ज्वाइन कर लेना है। एंड दोस्तों आप लोगों को बता दें कि इस बार परीक्षाएँ काफ़ी हद तक अभी कुछ कंफर्म नहीं कहा जा सकता। जिस तरीके की परिस्थितियाँ चल रही हैं, आने वाले कुछ दिनों में अगर कोरोना का वेरिएंट ज़्यादातर होता है तो ऐसे में आपकी जो है एग्ज़ाम्स कैंसिल हो सकते हैं। लेकिन इस बीच एक ही सलाह रहेगी सभी स्टूडेंटों को, जो लोग लास्ट तक वीडियोस को वॉच कर रहे हैं उनको ये प्रॉफिट रहता है कि आप लोगों को अपनी पढ़ाई में बिल्कुल भी जो है कट आउट नहीं करना है, यानी जो आपकी पढ़ाई जिस लेवल से आप कर रहे हैं करते रहिए, बिकॉज़ आपको आगे की क्लासेस में पढ़ना है। अब ऐसे में एग्ज़ाम्स हो ना हो ये कोई मैटर नहीं करता इस बीच, तो आप लोगों को जो है अपनी पढ़ाई में बिल्कुल भी मक्कारी नहीं देना है, क्योंकि आप लोगों को देखिए ऐसा भी हो सकता है कि एग्ज़ाम्स हो जाएं एंड ऐसा भी हो सकता है ना हो। तो ऐसे में आपका मैं चाहता हूँ कि किस तरह का नुकसान ना हो, तो ऐसे में आपको क्या करना है, पढ़ाई रेगुलरिटी जो है पढ़ाई की आपको बनाए रखना। एग्ज़ाम होना नहीं होना उस पर कोई मैटर नहीं करता, जैसे कि पहले भी मैं बोल चुका हूँ, एग्ज़ाम नहीं भी होंगे तब भी आपको अगली क्लास में जाना है और आपको इस साल के कोर्स से रिलेटेड काफ़ी सारे क्वेश्चन नेक्स्ट ईयर में भी देखने को मिल सकते हैं। तो ऐसे में आपको अपनी पढ़ाई बनाए रखना है। एग्ज़ाम्स का क्या है वो सब तो चलता रहेगा, और अगर एग्ज़ाम्स जो भी है एग्ज़ाम से जुड़ी रेगुलरली अपडेट्स आपको मैं रेगुलर देते रहते हैं हम अपने चैनल पे, तो आप लोगों को चैनल पे ऐड रहना है। मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।